Hey hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वेज चिलीज़ की recipe. तो जैसा कि आप देख सकते हैं, दिखने में कितनी डिलीशियस दिख रही हैं। इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो vegchili बनाने के लिए सबसे पहले हमने ले लिया है एक बाउल। उस बाउल में हम डालेंगे नियरली हाफ के जी cabbage जो कि chopped है, जो कि नियरली 500 ग्राम्स के बराबर होंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने cabbage को बहुत बारीकी से काट लिया है। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे carrot, जो कि grated carrot है, ये नियरली 250 ग्राम्स है। Cabbage की क्वांटिटी carrot से ज़्यादा रहेगी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ginger garlic and chilli का पेस्ट, जो कि ginger garlic और chili को कूट के बना हुआ है। इसे हम दो से तीन चम्मच डालेंगे। उसके बाद हम सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे तरीके से मिला देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने इस सब चीज़ों को डाल दिया है। अब मैं इसे एक बार मिला ले रही हूँ। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर की क्वांटिटी है नियरली हंड्रेड ग्राम्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं इसमें कॉर्नफ्लोर मिला रही हूँ। उसके बाद हम इसमें डालेंगे maida. तो maida की क्वांटिटी रहेगी नियरली फिफ्टी ग्राम्स, जिसे हम ऑल पर्पस फ्लोर भी कहते हैं maida को। तो इसे भी मैंने डाल लिया है। उसके बाद हम फिर से इन सारे इंग्रेडिएंट को एक बार मिला लेंगे। अच्छे से आप इसे मिला लें। अब हम इसमें डालेंगे black pepper powder, nearly half spoon है। उसके बाद हम डालेंगे red chilli powder, ये भी नियरली हाफ स्पून है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। नमक मैं यहाँ पर एक चम्मच डाल रही हूँ। ये ध्यान में रखें कि जब हम नमक डालेंगे तो cabbage जो है और carrot दोनों ही पानी छोड़ेंगे और इसकी क्वांटिटी जो है वो कम हो जाएगी, इसलिए नमक आपको हिसाब से डालना है। उसके बाद फिर से हम इन्हें मिक्स कर देंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढक कर लगभग आधे से एक घंटे के लिए छोड़ देंगे, ताकि cabbage और carrot का जो मॉइस्चर है वो बाहर निकल आए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं इसे ढक दे रही हूँ और एक घंटे बाद मैं इसे फिर से देखूँगी। तो अब एक घंटे पूरे हो चुके हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं vegetables ने पानी यहाँ पर छोड़ा है। तो हम पानी का यूज़ ना करते हुए एक बार उसे बाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं उसे मिक्स करने की कोशिश कर रही हूँ और जब मैं उसे बाइंड कर रही हूँ तो अच्छे तरीके से वो बाइंड हो जा रहा है। तो यहाँ पर हम ना ही पानी का यूज़ करेंगे, ना ही ऑल पर्पस फ्लोर या फिर कॉर्नफ्लावर का यूज़ करेंगे। अगर अगर जो हमने चिल्ली का जो डो बनाया है वो गीला हो जाए तो हम मैदा और कॉर्नफ्लावर का यूज़ करके इसे थोड़ा ठीक करने की कोशिश करेंगे। और अगर जो हमारा जो डो है वो ज़्यादा सूखा हो तो हम पानी की मदद से उसे बाइंड करने की कोशिश करेंगे। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने चिल्लीज़ को बाइंड करना शुरू कर दिया है। आप इसे अपनी पसंद के अनुसार कोई भी शेप दे, बिग, स्मॉल या मीडियम। तो मैं यहाँ उन्हें मीडियम ही साइज़ दे रही हूँ। अच्छे से हम उसे एक बार बाइंड कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं उसे बाइंड करते जा रही हूँ। बाइंड करके हम उसे एक साइड में रख देंगे और लास्ट में हम एक परफेक्ट राउंड शेप उसे देख के एक थाली में ट्रांसफ़र कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, सारी चिलीज़ बन चुकी है। तो अब हम उसे फ्राई करने की तैयारी करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमें सबसे पहले कढ़ाई चाहिए। कढ़ाई को मैंने गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है। कढ़ाई के गर्म होते ही हम उसमें रिफाइंड ऑयल ऐड कर देंगे। रिफाइंड ऑयल की क्वांटिटी आप थोड़ी ज़्यादा ही रखें ताकि जो हमारी चिलीज़ जो है वो अच्छे तरीके से फ्राई हो जाए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डाल दिया। आप mustard oil में भी उसे फ्राई कर सकते हैं। मैं सबसे पहला बैच डाल रही हूँ तेल में और जैसा कि आप देख सकते हैं तेल एकदम अच्छे से गर्म हो चुका है। हमें चिलीज़ को लो फ्लेम में ही फ्राई करना है। धीरे धीरे करके मैंने सारे चिलीज़ को डाल दिया है। दस मिनट में चिलीज़ जो है वो गोल्डन ब्राउन कलर की होनी शुरू हो जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं चिलीज़ जो है गोल्डन ब्राउन कलर की ऑलमोस्ट हो चुकी है। तो हम इसे थोड़ी देर और फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसे धीरे धीरे निकाल लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने निकाल लिया और अब मैं यहाँ पर सेकेंड बैच फ्राई करने जा रही हूँ। तो मैं यहाँ पर सेकेंड बैच को भी डाल दे रही हूँ। इन्हें भी हम लगभग 10 मिनट के लिए लो फ्लेम में फ्राई करेंगे जब तक वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये भी ऑलमोस्ट फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें भी हम निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं ये दिखने में कितने क्रंची दिख रहे हैं। अब हम फिर से पैन को गर्म करने के लिए चढ़ा देंगे। पैन के गर्म होते ही हम उसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। तो मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल जो हमने फ्राई करने के लिए ऑयल को यूज़ किया था उसी ऑयल को मैं यहाँ पर भी यूज़ करूँगी। आप चाहे तो दूसरे ऑयल को, फ्रेश रिफाइंड ऑयल को भी आप यूज़ कर सकते हैं। रिफाइंड तेल को गर्म हो जाने दें। रिफाइंड तेल के गर्म होते ही हम उसमें डालेंगे chopped chillies, chopped garlic and chopped ginger. तो जिसकी क्वांटिटी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो इन सभी को मैंने काट के रख लिया था और अब मैं उसमें डाल दे रही हूँ। इन्हें डालने के बाद हम इसे हल्का सौते कर लेंगे, कम से कम दो से तीन मिनट के लिए हल्का फ्राई कर लेंगे।
जब ये फ्राई हो जाए तब हम इसमें डालेंगे chopped वेजिटेबल। Chopped वेजिटेबल में हमने लिया है capsicum, जो कि मैंने क्यूब शेप में कट कर लिया था। उसके बाद हम लेंगे onion, इन्हें भी मैंने क्यूब शेप में कट कर लिया है। उसके बाद हम इन्हें एक बार मिक्स कर देंगे। इन्हें भी हम फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट तक। हम वेजिटेबल्स को लो फ्लेम में ही फ्राई करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे सॉस बनाना शुरू करेंगे। तो सॉस बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, जो लगभग एक स्पून के बराबर होगी। उसके बाद हम ले लेंगे tomato souce, जो नियरली 5 स्पून के बराबर होगी। उसके बाद हम ले लेंगे Chili सॉस, ये भी नियरली 5 स्पून के बराबर होगी। आप यहाँ पे red chili sauce का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम लेंगे soya sauce. Soya sauce मैं यहाँ पे हाफ स्पून यूज़ करूँगी। उसके बाद हमें इन इंग्रेडिएंट को एक बार मिक्स कर लेना है। अच्छे से आप इसे मिक्स कर ले। अब मैं इस सॉस में नियरली 1 कप water डाल दूँगी। पानी डालने के बाद हम इसे फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे। आप सॉस को अच्छे तरीके से मिक्स कर दें, जितने भी लम्स हो सॉस में अरारोट के उसे तोड़ दें, अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद मैं यहाँ पे सॉस में डाल रही हूँ रेड चिली पाउडर, जो कि नियरली हाफ स्पून है, और फिर डाल रही हूँ black pepper powder, वो भी नियरली हाफ स्पून है। आप यहाँ पे इन मसालों को स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद फिर से हम इन्हें अच्छे तरीके से एक बार मिक्स कर देंगे और जो हमारी वेजिटेबल्स थी अब हम उसमें सॉस को डाल देंगे और फिर हमें वेजिटेबल और सॉस को अच्छे से मिक्स कर देना है। लो फ्लेम में सॉस को हम कुक होने देंगे जब तक वो बॉईल होना शुरू ना हो जाए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सॉस को मिक्स कर दिया है और हम इसे लो फ्लेम में ही कुक करेंगे। अच्छे से आप सॉस को कुक होने दें। अब हम सॉस में नमक डाल लेंगे नियरली हाफ स्पून। उसके बाद फिर से इन्हें मिक्स कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं सॉस में जो है वो उबाल आना शुरू हो चुका है। हमारी सॉस जो है वो ऑलमोस्ट पक चुकी है। आप सॉस की कंसिस्टेंसी को देख सकते हैं। एक बार सॉस को अच्छे तरीके से मिक्स कर दे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपने वेज चिलीज़। तो धीरे धीरे करके आप वेज चिलीज़ को डाल दें। मैंने सारे वेज चिलीज़ को डाल दिया है और फिर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। हमें इन्हें लो फ्लेम पे ही कुक करना है। अच्छे से आप सॉस के साथ वेज चिलीज़ को मिक्स कर दें।
लो फ्लेम में इन्हें दो से तीन मिनट के लिए कुक कर दे। और जैसा कि देख सकते हैं, ये हमारे वेज चिलीज़ कितनी माउथ टेम्पटिंग दिख रही है और ये ऑलमोस्ट हो चुकी है। तो आप इसे गरम गरम सर्व कर सकते हैं चाउमीन के साथ या फिर रोटी के साथ। हमारी super delicious veg chilli ready हो चुकी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और भी इस तरह की वीडियो के थैंक यू फॉर वॉचिंग.